Hello friends, welcome to garden tips. I am Mita Bishnoi. गर्मियों के दिनों में ये ग्रीन कलर का प्लांट, इसका नाम Kochia है, ये बहुत ही पॉपुलर है और ये सन लविंग है और ग्रीन कलर है। दोनों चीज़ें गर्मियों के लिए बहुत ही बढ़िया है। जितनी सनलाइट मिलेगी उतना ये ग्रीन होता रहेगा और गार्डन में रखा हुआ इतना खूबसूरत लगता है, पूरा गार्डन ग्रीन लगने लगता है। इसको लगाने का समय है फरवरी के बहारों के बाद आप इजीली मिल जाता है। ये छोटी छोटी सैपलिंग्स में या सीड्स भी मिल जाते हैं, तो आप इसको लगा सकते हैं। फरवरी, मार्च, अप्रैल में भी लगा सकते हैं। ये बारिशों तक खूब अच्छे से ग्रोथ करता है। और लगाने का कंटेनर आप देख सकते हैं, सिंगल कंटेनर भी ले सकते हैं, जिसमें आप एक आठ इंची का या दस इंच का पॉट लेके, और मैंने इसको दो एक साथ लगाए हैं प्लास्टिक कंटेनर्स में। आप ग्राउंड में भी लगाएं, ग्राउंड में भी बहुत अच्छा करता है, क्योंकि इसको तो सनलाइट वैसे ही पसंद है। तो चलिए आज देखते हैं कि इसकी सिंपल केयर क्या है, ताकि ये खूब ग्रीन रहे ऐसे और अच्छी इसकी शेप रहे, क्योंकि इसको ग्रीन कलर और शेप के लिए ही लगाया जाता है। तो चलिए देखते हैं सिंपल केयर, दोनों चीज़ें ध्यान में रखते हुए, शेप और कलर। इसकी केयर में सबसे पहली चीज़ है इसकी शेप मेंटेन करना। इस, इसकी कुदरत ने ही कुछ ऐसी शेप दी है, मगर कुछ हम लोग को इसको थोड़ा मेंटेन करके रखना पड़ता है। जैसे हम लोग कोलियस में करते हैं पिंचिंग, इसकी पिंचिंग रिक्वायर्ड है, पिंचिंग ज़रूरी है, नहीं तो ये बहुत ही लैंकी हो जाता है। तो जैसी ऊपर की ऐसे टहनियाँ निकलती जाएं, आप उसको प्रून करते जाइए। प्रून करना हर स्टेज पे बहुत मस्ट है। और इसको प्रून करने से क्या होगा, इसकी शेप बहुत लंबी नहीं जाएगी, सर्कुलर में रहेगी, तो वो बहुत खूबसूरत लगेगा। सबसे पहला पॉइंट ये है। अब देखिए, इसको हर स्टेज में शुरू से ही करनी है। शुरू से नहीं करेंगे तो शुरू में स्टॉक्स लंबी लंबी दिखेंगी। रेगुलरली करनी है, हल्की सी ग्रोथ हो और आप इसको थोड़ा सा पिंच कर दें। ये है, देखिए शुरू में तो इसकी खाली टिप्स को ही पिंच करना है, खाली टिप्स को, और चारों तरफ से इसकी ब्रांचेस आने देनी है। जैसे ये भी है, ताकि ये बहुत लैंकी ना हो। ये देखिए थोड़ा थोड़ा काटना है और इसको भी यहाँ से। अब जब ग्रोथ और होगी, यहाँ से ग्रोथ थोड़ी सी रुकेगी क्योंकि हम लोग ने काटा है, और चारों तरफ से ग्रोथ शुरू होगी, तब देखते हैं कि कैसा हो जाता है ये प्लांट।
नेक्स्ट है इसकी पानी की रिक्वायरमेंट। पानी देखिए, ये बहुत मॉइस्चर लाइक करता है। वैसे तो कल बारिश हुई है तो, तो इसमें ऑलरेडी पानी है, मगर ये मॉइस्चर लाइक करता है। अगर इसको आप बहुत ड्राई रखते हैं तो इसकी लीव्स इतनी खूबसूरत नहीं रहती, थोड़ी ब्राउन हो जाती हैं और ये लैंकी हो जाता है थोड़ा। ये तीन चीजें मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली pinching, second watering, third sunlight. Sunlight इसके लिए इतनी जरूरी है कि जब तक इसको आप सनलाइट नहीं देंगे, जब तक ये इतना ग्रीन कलर नहीं रहेगा। इसका ग्रीन कलर ही तभी आता है जब इसको खूब सनलाइट मिले। तो आप इसको चार पांच घंटे की अच्छी डायरेक्ट सनलाइट भी देते हैं और वाटरिंग अच्छी सी हो, ऐसा ना हो कि इसमें वाटरिंग कम हो, मॉइस्चर कम हो सॉइल में और खूब सनलाइट दे दे, फिर तो ये थोड़ा जल जाता है। मगर अगर अच्छे से वाटर्ड हो, मिस्टेड हो और खड़ा पानी ना हो मगर मॉइस्चर हो इसकी सॉइल में, खड़े पानी में तो देखिए हर पौधा ही खराब हो जाता है। कोई भी पौधे को वेट फीट नहीं पसंद है, तो इसको सनलाइट अच्छी सी चाहिए। सनलाइट देते ही इसमें खूब अच्छी ग्रोथ शुरू हो जाती है, ग्रीन कलर आ जाता है इसकी लीव्स का। ये देखिए, आपको कुछ कलर में डिफरेंस दिख रहा है, ये वाले Kochia में और ये वाले Kochia में ये फर्क खाली सनलाइट का है। ये हल्की सी शेड में रखा हुआ है और ये फुल सनलाइट में, इसका कलर देखिए कितना ग्रीन है। अब ये खूब अच्छे से ग्रोथ करता है। इसकी लाइफ साइकिल भी बहुत लंबी नहीं होती है, छोटी सी होती है, गर्मियों में होता है, तो इसके लिए फर्टिलाइज करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं हम लोग कि हम लोग इसको फर्टिलाइज कैसे करेंगे। इसका लाइफ स्पैन होता है करीब बहारों के दिनों के बाद से लगाते हैं और विंटर्स तक चलता है। तो ये बहुत छोटे स्पैन में काफ़ी अच्छी ग्रीनरी देता है और कंटिन्यूस इसकी ग्रोथ होती रहती है, तो इसको थोड़ा फर्टिलाइज़र चाहिए होता है। और फर्टिलाइज़र अगर ऑर्गेनिक दें तो बहुत ही बढ़िया रहता है, और नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र दें क्योंकि ये लीफी प्लांट है, ये फोलिएज वाला प्लांट है। तो जो भी फोलिएज वाला प्लांट होता है, ग्रीन प्लांट होता है, उसको नाइट्रोजन ज़्यादा चाहिए होती है। तो मैं इसमें देती हूँ जनरली वर्मी कंपोस्ट या काउडंग मैन्योर। ये वर्मी कंपोस्ट है। अगर वर्मी कंपोस्ट ड्राई देना है तो आप ड्राई भी दे सकते हैं ऐसे कॉर्नर में, और इवनिंग टाइम में कोशिश करें दें। चारों तरफ इसको वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं।
और फिर उसके बाद हल्की सी खुरपी कर दें या पानी डालेंगे तो अपने आप नीचे चला जाएगा। वैसे जनरली मैं कोशिश करती हूँ कि इसको डिप करके रखूँ, तो कुछ मैंने भिगो रखा है वर्मी कंपोस्ट, और इसको आप चारों तरफ से दे सकते हैं ऐसे करके। ये प्लांट बहुत इजीली एब्जॉर्ब करता है। तो ये फर्टिलाइज़र हो गया। अगर आप रेगुलरली इसको थोड़ा फर्टिलाइज करते रहेंगे तो बहुत अच्छे से ये ग्रोथ करेगा, ग्रीन कलर का रहेगा। तो ये दो तीन सिंपल चीज़ें हैं जिनको आप ध्यान में रखेंगे तो आपके पास ये Kochia का प्लांट बहुत अच्छे से फ्लरिश करेगा और इतनी ग्रीनरी से आपकी खूबसूरती गार्डन की बढ़ाता रहेगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब। Thank you.